जय माता दी दोस्तों, World Best Magic में आपका हार्दिक स्वागत है। कैसे हैं आप सब, ये बताने के लिए कमेंट बॉक्स में जय माता दी जरूर लिखें। दोस्तों, आज हम इस वीडियो में बात करेंगे बसंत पंचमी की संपूर्ण पूजा विधि के बारे में। साथ ही हम इस वीडियो में जानेंगे बसंत पंचमी की पूजन सामग्री क्या है और इस दिन माँ सरस्वती को कौन सा भोग लगाना चाहिए और किस मंत्र का जाप करना चाहिए जिससे आपका बच्चा पढ़ाई में और तेज हो सके। इसके अलावा हम बात करेंगे बसंत पंचमी के दिन क्या खाएं और क्या नहीं खाएं, या इस दिन आपको क्या करना चाहिए और क्या गलतियां भूल कर भी नहीं करनी चाहिए। लेकिन वीडियो स्टार्ट करने से पहले आपसे रिक्वेस्ट है कि अगर आपने हमारा YouTube channel world best magic subscribe नहीं किया है तो जल्दी से सब्सक्राइब करके बेल आइकन को दबा दें और साथ ही वीडियो को लाइक करें और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। तो आइए शुरू करते हैं। दोस्तों, माघ मास के कृष्ण पक्ष की पंचमी को बसंत पंचमी का त्यौहार मनाया जाता है। इस दिन देवी सरस्वती जी की पूजा होती है। सरस्वती को विद्या और बुद्धि की अधिष्ठात्री देवी माना जाता है और इनकी पूजा बसंत पंचमी को पूरे विधि विधान से की जाती है। आपको बता दें कि बसंत पंचमी को ही देवी सरस्वती जी का जन्म हुआ था, इसलिए इस दिन उनका जन्मोत्सव भी मनाया जाता है। साथ ही उनसे विद्या और बुद्धि का वरदान भी मांगा जाता है। दोस्तों, बसंत पंचमी के दिन देवी सरस्वती जी की पूजा घरों, मंदिरों के अलावा शिक्षण संस्थानों में भी की जाती है। अगर आप पूरे विधि विधान से देवी सरस्वती जी की पूजा करेंगे तो माँ की कृपा आपको जरूर मिलेगी और साथ ही आपको बुद्धि, ज्ञान और सफलता भी मिलेगी। तो चलिए अब जानते हैं कि बसंत पंचमी की पूजन सामग्री क्या है। दोस्तों, पूजा के लिए सबसे ज़रूरी चीज़ है देवी सरस्वती जी की फ़ोटो या मूर्ति और एक लकड़ी की चौकी या पटा, पीला या लाल रंग का कपड़ा चौकी पर बिछाने के लिए, मौली, हल्दी, रोली, अक्षत, पीला चंदन, अबीर, पीले फूल और माला, पीली चुनरी या फिर माता को पहनाने के लिए वस्त्र और श्रृंगार का सामान यानी सुहाग की पिटारी, पान का पत्ता, आम का पत्ता, सुपारी, लौंग, इलायची, एक नारियल, धूप दीपक, कपूर, घी, पीले फल। पीले फल में आप केला या पपीता ले सकते हैं या फिर कोई भी मौसमी फल। और भोग लगाने के लिए आप पीले रंग का भोग लें।
आप बेसन का लड्डू, पीली बूंदी, पीले मीठे चावल या खीर का भोग लगाएं या फिर आप पंचामृत का भोग भी लगा सकते हैं। इसके लिए आपको दूध, दही, घी, शहद और शक्कर की आवश्यकता होगी। साथ ही आपको एक जल कलश, इत्र, गंगा जल और जो लोग इस दिन बसंत की पूजा करते हैं तो बसंत आपको बाजार में आसानी से मिल जाएगा या फिर आप घर पर भी बसंत बना सकते हैं। बसंत जौ एवं गेहूं की बाली और पीले फूल को कलश में भरकर बनाया जाता है और उसकी पूजा की जाती है। चलिए अब बात करते हैं कि आप आसान तरीके से बसंत पंचमी की पूजा कैसे कर सकते हैं। दोस्तों, इस दिन प्रातःकाल जल्दी उठकर बेसन युक्त तेल का शरीर पर उपटन करके स्नान करना चाहिए। इसके बाद आप पीले, बसंती या सफ़ेद रंग के स्वच्छ वस्त्र धारण करके माँ सरस्वती जी की पूजा करें। इसके बाद आप पूजा स्थल को साफ एवं गंगा जल छिड़क कर शुद्ध कर लें और पूजन सामग्री को भी शुद्ध कर लें। अब एक लकड़ी की चौकी या पट्टा रखें, उसके ऊपर पीले या लाल रंग का वस्त्र बिछा लें और हो सके तो आप भी पीले रंग के आसन का प्रयोग करें। बस ध्यान रखें कि आप पूजा करते समय आपका मुख पूर्व या उत्तर की ओर होना चाहिए। अब आप चौकी पर माँ सरस्वती जी की मूर्ति या फोटो को स्थापित कर दें और कलश की स्थापना करें। उसके लिए सबसे पहले आप पीले चावल से अष्टदल कमल बना लें और उसके ऊपर तांबे या पीतल का लोटा रख दें और उस लोटे के अंदर शुद्ध जल, गंगा जल, एक हल्दी की गांठ, एक सुपारी और एक सिक्का डालकर पांच पल्लव यानी कि पांच पान या आम के पत्ते लगाकर उसके ऊपर नारियल स्थापित कर दें। आप नारियल पर पीले रंग का कपड़ा लपेटकर और कलश के मुख में मौली बांध लें और कलश पर स्वास्तिक का चिन्ह भी बना लें। अब इसके बाद आप गणेश और गौरी की स्थापना करें। आप एक सुपारी पर मौली लपेटकर गणेश जी बना लें और गौरी आप गोबर या हल्दी से बना लें और उसे एक पान के पत्ते के ऊपर थोड़े से अक्षत रखकर स्थापित कर दें। और अगर आप बसंत की पूजा करते हैं तो उसे भी चौकी पर रख लें और उसकी भी पूजा करें। अब आप अपनी पूजा स्टार्ट करें। सबसे पहले आप गणेश जी की पूजा करें, फिर कलश की पूजा करें, उसके बाद माँ सरस्वती जी की पूजा करें। दोस्तों, पूजा शुरू करने से पहले पूजा का संकल्प लेना बेहद ज़रूरी होता है। आप अपने हाथों में थोड़ा सा जल, अक्षत, पुष्प लेकर माँ सरस्वती जी की पूजा का संकल्प लें और माँ से प्रार्थना करें कि वह आपकी पूजा स्वीकार करें और आपको ज्ञान और बुद्धि का आशीर्वाद प्रदान करें। इसके बाद जो आपने हाथ में जल, अक्षत, पुष्प लिया है उसे माँ सरस्वती जी के सामने छोड़ दें।
अब आप सभी को जल से स्नान कराएं और माता को पीली चुनरी अर्पित करें और गणेश जी को यज्ञोपवीत चढ़ाएं। अगर वस्त्र नहीं हो तो आप मौली के छोटे छोटे टुकड़े करके सभी भगवान को वस्त्र स्वरूप अर्पित कर दें। और अब घी का दीपक जलाएं, धूप जलाएं। अब हल्दी कुमकुम चंदन का तिलक करके अक्षत अर्पित करें। फिर माँ सरस्वती जी को पीले पुष्प और माला चढ़ाएं या कमल का फूल हो तो और भी अच्छा रहेगा। और सभी भगवान को इत्र लगाएं। इसके बाद माता को फल चढ़ाएं और भोग लगाएं। भोग में आप केसर युक्त मीठे चावल, बेसन के लड्डू, बूंदी, पंचामृत, मिश्री या फिर पीले हलवे का भोग लगा सकते हैं। और अब सभी भगवान को तांबूल यानी पूंगी फल अर्पित करें। इसमें आप एक पान का पत्ता, उसके ऊपर एक सुपारी, दो लौंग, एक इलायची और सिक्का रखकर चढ़ाएं। और अब माता को श्रृंगार का सामान अर्पित करें। इसमें आप पीली साड़ी और पांच या सात सुहाग की चीज़ें अर्पित कर सकते हैं। आप ये चीज़ें किसी ब्राह्मणी को दान कर दें या घर की किसी सुहागन महिला को भी दे सकती हैं और कुछ आप अपने लिए भी रख लें। अब इसके बाद आप पूजा में बच्चों की कॉपी किताबें या जो लोग कला व संगीत से जुड़े हैं वो अपने इंस्ट्रूमेंट ज़रूर रखें और उनकी भी पूजा करें। आप उन्हें अच्छे से साफ कर लें और एक फूल में रोली, चंदन, अक्षत लगाकर किताब या वाद्य यंत्र के ऊपर रखें। और अब आप सरस्वती माता के मंत्रों का जाप कर सकते हैं या फिर सरस्वती चालीसा या सरस्वती द्वादश नामावली स्रोत का भी पाठ कर सकते हैं। और ध्यान रखें कि बच्चों को अपने साथ पूजा में ज़रूर बैठाएं और माँ सरस्वती के मंत्रों का जाप भी करें। आप माता सरस्वती का प्रभावशाली मंत्र ओम ऐंग सरस्वती नमः मंत्र का जाप कम से कम 108 बार करें या फिर ओम ऐंग ह्रीं क्लीं महासरस्वती देव्य नमः मंत्र का जाप भी कर सकते हैं। इससे बच्चों का दिमाग तेज चलेगा और वह हर परीक्षा में सफल भी होंगे। इसके बाद आप माता सरस्वती जी की आरती गाएं और सभी भगवान की आरती करें। और सबसे आखिर में माँ से पूजा में हुई गलतियों के लिए क्षमा याचना जरूर करें और पूजा के बाद घर के सदस्यों को आरती देकर प्रसाद जरूर बांटें और स्वयं भी प्रसाद ग्रहण करें। दोस्तों, इस दिन दान करना भी बहुत ज़रूरी होता है। आप अन्न, वस्त्र व धन का दान करें या फिर किसी गरीब या ज़रूरतमंद को शिक्षा से जुड़ी चीज़ों का दान करें। इससे आपको शुभ फल की प्राप्ति होगी।
चलिए अब जान लेते हैं कि बसंत पंचमी के दिन क्या खाएं और क्या नहीं खाएं। तो आपको बता दें कि इस दिन पीले रंग के पकवान जरूर खाने चाहिए। आप इस दिन कढ़ी या पीले नमकीन चावल बनाकर खाएं। साथ ही केसर का हलवा या खीर, पीली बर्फी या लड्डू या बूंदी के लड्डू खाने चाहिए। बस ध्यान रखें कि बसंत पंचमी जैसे शुभ दिन पर घर का कोई भी सदस्य मांस मदिरा का सेवन ना करे। और इस बात का भी ध्यान रखें कि इस दिन काले व लाल रंग के वस्त्र धारण नहीं करने चाहिए और इस दिन घर में लड़ाई झगड़ा, क्लेश आदि न करें और किसी भी महिला या गरीब का अपमान भी नहीं करना चाहिए और इस दिन पेड़ पौधों की कटाई छटाई भी नहीं करनी चाहिए। तो दोस्तों, ये जानकारी आपको अच्छी लगी तो कमेंट में जय माता दी जरूर लिखें और अगर आपका कोई सवाल हो तो उसे कमेंट बॉक्स में अवश्य पूछ लें और इस वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और साथ ही साथ चैनल को सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।